दोस्तों, शास्त्रों में ऐसा बताया गया है कि जिस व्यक्ति के घर में ये सभी चीजें नहीं होती हैं उसके घर में कभी भी बरकत, सुख, समृद्धि और माता लक्ष्मी प्रवेश नहीं करती हैं। बहुत सारे लोग अपने जीवन में पूजा पाठ करते हैं, व्रत करते हैं, लेकिन अगर आपको पूजा का फल नहीं मिल पाता है तो आप इन चीजों को जरूर ही ध्यान रखें, क्योंकि यह सभी चीजें धन आकर्षण के लिए, सुख समृद्धि के लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी होती हैं। अगर आप अपने जीवन में सुख समृद्धि पाना चाहते हैं तो इसके लिए माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। शास्त्रों में ऐसा कहा गया है कि जो भी व्यक्ति अपने घर में इन सभी चीज़ों को रखता है उसके पास सुख समृद्धि की, धन ऐश्वर्य की सभी चीज़ें हो जाती हैं और उसे अपने पूजा पाठ का अधिक से अधिक फल भी प्राप्त होता है। बल्कि खुद ही भगवान श्री कृष्ण ने इन सभी चीज़ों के बारे में बताया है जो आपको जरूर ही अपने घर में रखनी चाहिए, जिससे घर में हमेशा सुख समृद्धि बनी रहे। तो दोस्तों, सबसे पहली चीज़ है दक्षिणवर्ती शंख। अगर आपके घर में दक्षिणवर्ती शंख है जो कि आपके नाम से सिद्ध हो, तो ऐसे शंख को अगर आप अपने घर के मंदिर में रख लेते हैं और रोजाना इस शंख का पानी पीते हैं, इसमें जल भर कर रखते हैं और रोज सुबह इसी जल को पीते हैं, तो इससे धन और सुख समृद्धि के सभी मार्ग खुल जाते हैं। बल्कि यह एक ऐसा अचूक उपाय है कि इसके बाद कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। इसी एकमात्र प्रयोग से ही धन आकर्षण बहुत तेजी से होता है और जो भी व्यक्ति दक्षिणवर्ती शंख का पानी पीता है, जल पीता है, उस पर हमेशा ही माता लक्ष्मी की खास और विशेष कृपाएं भी बनी रहती है। यानी कि जिस भी कार्य में अगर वो हाथ डालता है, जिस भी कार्य को ट्राई करता है, उसमें निश्चित ही उसे सफलता मिलती है और वह कामयाबी तक पहुंच जाता है। अगर आप दक्षिणवर्ती शंख अपने नाम और गोत्र से सिद्ध प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन पर है। इसी तरह से दूसरी चीज भगवान श्री कृष्ण ने बताई है कि जो भी व्यक्ति अपने घर आए हुए मेहमानों का आदर सत्कार करता है और अपने घर के पूर्व उत्तर कोने में यानी कि ईशान कोने में जल भर के रखता है, उसके जीवन में अपने आप ही सुख समृद्धि के द्वार हमेशा के लिए खुल जाते हैं। बहुत सारे लोगों को जीवन में अपने परेशानी रहती है कि नौकरी या व्यापार से जुड़ी हुई उनके जीवन में परेशानी हो जाती है, जिसके कारण घर चलाने में दिक्कत होती रहती है। तो दोस्तों, आप अपने घर के ईशान कोण में जल भर के मिट्टी के मटके में रख सकते हैं। ऐसा करने से घर के सभी दोष समाप्त हो जाते हैं और जीवन में सुख समृद्धि आकर्षित होने लगती है। अब तीसरी चीज है सिद्ध मूंगे की माला। अगर आप अपने नाम से सिद्ध मूंगे की माला धारण कर लेते हैं तो इससे उस व्यक्ति के जीवन में कर्ज की समस्याएं बिल्कुल भी नहीं हैं। जो भी लोग कर्ज से बहुत ही ज्यादा परेशान रहते हैं और कर्ज की किश्तें भर भर कर ही थक जाते हैं, तो ऐसे लोगों को अपने नाम और गोत्र द्वारा सिद्ध करवाकर मूंगे की माला को धारण कर लेना चाहिए। यह किसी भी मंगलवार को धारण की जा सकती है, लेकिन आजकल बाजार में सब जगह नकली मालाएं ही मिलती हैं, जिसका कोई भी फायदा नहीं मिल पाता है।
तो अगर आप यह माला अपने नाम और गोत्र से सिद्ध प्राप्त करना चाहते हैं तो आप यह माला हमारी संस्थान से भी मंगवा सकते हैं, जिससे पूर्ण सिद्ध की हुई माला आपको प्राप्त हो जाएगी। व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन पर है, आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। चौथी चीज जो भगवान श्री कृष्ण ने बताई है वो है शंख की माला। जो भी व्यक्ति अपने पास हमेशा शंख की माला को रखता है उसे नियमित ही धन प्राप्ति के स्रोत मिलते रहते हैं, बल्कि उसके जीवन में कभी पारिवारिक और सांसारिक सुख फिर नहीं होते हैं। हमेशा ही वह सुख समृद्धि को प्राप्त कर मोक्ष को प्राप्त होता है। इसी के साथ पांचवी चीज जो भगवान श्री कृष्ण ने बताई है वह है चंदन का इत्र। चंदन का इत्र शास्त्रों में इतना ज्यादा चमत्कारी बताया गया है कि अगर आप अपने पर्स में जो पैसे रखते हैं उन पर चंदन का इत्र लगा लेते हैं तो इससे घर में बरकत बढ़नी शुरू हो जाती है। बल्कि जहां पर तिजोरी में आप पैसे जेवरात रखते हैं वहां पर भी चंदन का इत्र लगा देते हैं तो इससे हमेशा ही तिजोरी भरी रहती है, तिजोरी में धनाकर्षण शुरू हो जाता है। और यही इत्र अगर आप अपनी नाभि पर भी लगाते हैं तो इससे मान सम्मान की जीवन में प्राप्ति होती है, बल्कि जहां भी अगर आप जाएंगे तो वहां आकर्षण का केंद्र आप ही बन जाएंगे। लेकिन आजकल बाजार में चंदन इत्र सही नहीं मिल पाता है, जिसका कोई भी लाभ नहीं हो पाता है, तो यह भी आप हमारी संस्थान से ही मंगवा सकते हैं। यह सभी चीजें भगवान श्री कृष्ण ने सुख समृद्धि और धन आकर्षण के लिए बताई हैं। तो जरूर दोस्तों आप इन सभी चीजों को रख लें या कोई भी एक चीज अपनी परेशानी अनुसार भी आप अपने पास रख सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि भगवान श्री कृष्ण की कृपा आपको हमेशा मिलती रहे तो कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्ण जय श्री राधे लिखना बिल्कुल भी ना भूलें और वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर दें, जिससे सभी लोग इस जानकारी का लाभ उठा सकें और अपने जीवन में आगे बढ़ सकें। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर दबा दें, जिससे आने वाले सभी ज्ञानवर्धक वीडियो आपको समय पर और सबसे पहले मिलते रहें। धन्यवाद।